हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सबका हम शाफ से नहीं नहीं आज मैं आप सबके लिए एक नहीं टोपिक लेकर आयो जिसका नहीं है कंजूमे तो आज हम कंजूमे के बारे हम बात करेंगे तो इस वीडियो को आप एंट तक जरूर देखिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगर इस सूप को बना लेता है वह एक अच्छा फ्रेंच शेफ है अगर यह डिश आगी तो आप कोई बीडिश बना सकते हैं आपके अंदर हूनर है इसकील्स है और आपके अंदर टाइलेंट है तो चलिए हम इस्टार्ट करते हैं जो यह कंजूमे सूप है वह होता है ऐसे होता है वह क्रिश्टल एंड किलियर होता है बलुकुल ट्रांस्पेरंट की तरह होता है एकदम पानी की तरह होता है एकदम साफ किलियर अगर आपने किसी में भी इसको सर्व किया किसी बाल में या किसी ग्लास में आपने डाला उस आपको जुरत पड़ती स्टोक की हैं तो आपको स्टोक बनाना पड़ेगा और आपको यह धियान लखना जिस दिन आपको कंजुमे शूंक बनाना है एक दिन पहले ही आपको आपके पास स्टोक होना चीए आपको जो श्रुट्या जैसे मैनने आपको बऩाए बीफ हो गया मटन हो गया चिकन हो गया किसी कभी ईव एक मनाते है आपका एक मिर परे सोग रैडि हो घर यहाँ यह फिर आप जहाँ अपना टिकन क या दो फिर आप ढ़गा केव सब्सक्राइब फिर ऐने वड़ा मेल इसके बीफ और लेचराइब उसके बाद उसके अंदर आप पार्चले को चॉप करके और फिर आप उसके मीट के अंदर कीमा करते हो और आपको यह दियान लखना है अगर वन लिटर आपका स्टोक है तो उसके अंदर जब कीमा जाएगा means जो उसका मीट का जो भी आप कीमा ले रहे वह तू-फिफटी ग् होना चाहिए जिससे क्या है आपका जो कंजू में सूप है वो बिलुको परफेक्ट बनेगा और उसके अंदर जो है एक भी जाते हैं एक का आप वाइट पार्ट भी इस्तुमाल कर सकते या फिर पूरा एक भी आप इस्तुमाल सकते वाइट एंड येलो पार्ट दोनों आप डाल सकते वो आपकी चोईस है आपको कैसा पसंद और फिर उसके अंदर आपने डालने हर्प्स हर्प्स में आपकी बेलिफ हो गई क्लॉफ्स हो गई आपके पेपर सॉल्ट ये सब जो आपके हर्प्स में आ जाएंगे और फिर इन सब को अच्छे से ग्राइंड करना है मिक करने के बाद फिर आपको जो है उस स्टोग के अंदर डालना है विस्टर से विस्ट कर लिया है या अच्छे से मैश कर लिया प्रॉपर तरीके से और फिर आपको जो है स्टोग जो आपको बना हुआ उसके अंदर डालना और उसको एक बर अच्छे से पूरा मिला देना है म बिलाने के बाद आपको हाइ फलेम पर रखने के बाद जब एक बॉाइल आजाता है फिर आपको शीम कर देनी है फिर प्रियाग आपको शीम पर रखना नहीं हैं किस़ है ब tips कि छीड़ का तर बना को किने लिए तो 30 मिंट मादें के लिए उसके अपर आप का देखोगा थ Kears 10-9 जो है यह जब आपनेOME ता 10-10 मिनिट में जünk है斯े 12 आप 10-15 वे मोटी प्रजम जाईगी जैसे मोटी प्रज्य में आपको क्या करना है अनियन लेना है अनियन के आपको जैसे इसके स्प्रिंकल निकालने मिंस उसके लच्छे निकालने लच्छे निकालने बाद को आपको किसी भी पैन पर रोष्ट करना है मिंस उसको गोल्डन जैसे गोल्डन कलर का अनियन होता है व अगर आपको कुछ भी नहीं करना है अगर आपने हिलाया तो उसके जो है लिंक्स टूट जाएंगे जो आपका चिकन और मटन एकदम अच्छे से उपर आया तो इसकी प्रत जम गई थी एक अच्छी सी वो टूट जाएगे और आपका कंचुमे सूप खराब हो जाएगा आपको ऐसी करना है जैसी बना उसको एकदम से च्छान के और किसी पोशन में डाल देना है किसी भी चाहे आप कोई भी बरतल ले लिजे उसमें डाल देना और यह याद रखना है जब आप डाल रहे च्छान रहे तो इसमें यह अगर आपका है क्रिस्टल olho क्लियर निकला ब sì तो इसमें सूप ऐकदम है, होप कम ऐप किले शुर्प करकाया को आपको साथ सुप को में घर सेखले आपका साथ म civ कोई एकपका शुप करों किले सामारे सी अ पर यह सेखले विडियो के सोब करेंगे माकिन खूंतने बाई बाई टेक केर